हेलो, नमस्कार सभी को। आप सबका स्वागत है Gurukul E-School पर। और इससे पहले आपका जो मैं बता देता हूँ कि जो सब्जेक्ट चल रहा था या जो पाठ्यक्रम आपका चल रहा था वो चल रहा था कार्यशाला संगणना एवं विज्ञान का, जिसमें कि आपका जो पहला चैप्टर था या पहला पाठ था वो चल रहा था यूनिट, जिसको हम कहते हैं मात्रक। तो उसमें मैंने आपको कई सारी चीज़ें बताई कि आपका जैसे कि एफपीएस सिस्टम क्या है और आपका सीजीएस सिस्टम क्या है, एमकेएस क्या है, मात्रक क्या है, मात्रक को कितने तरीके से हम लिख सकते हैं, मात्रक का दशमलव गुणांक, दशमलव गुणांक को हम कैसे लिखेंगे, दशमलव गुणांक को हम क्या कहते हैं। और हमने जो आपका स्टार्ट कराया था, फिर हमने स्टार्ट कराया था आपका भौतिक मात्राओं की इकाइयाँ। तो भौतिक मात्राओं की इकाइयों में हमने पहला आपको पिछले जो पाठ पाठ है उसमें हमने आपसे डिस्कस किया था, या पहला जो चैप्टर है उसमें हमने आपसे डिस्कस किया था लंबाई की इकाई यानी कि यूनिट ऑफ लेंथ। अगर आपने अभी तक वो पिछला वाला लेक्चर हमारा नहीं देखा है तो पिछला वाला लेक्चर ज़रूर देखिए। तो पिछला वाला लेक्चर जब आप देखेंगे तभी आपको आगे का लेक्चर समझ में आएगा, क्योंकि उसमें मैंने बहुत ही बेसिक, बहुत ही मूलभूत तरीके से आपको समझाया है सब चीज़ें कि मात्रक कितने तरीके के होते हैं, मात्रक के क्या प्रकार होते हैं, मात्रक उन प्रकारों के मतलब क्या होते हैं, एफपीएस सिस्टम क्या होता है, सीजीएस सिस्टम क्या होता है, एमकेएस सिस्टम क्या होता है और दशमलव गुणांक क्या होते हैं। फिर उसके बाद मैंने आपकी फिजिकल क्वांटिटीज़ स्टार्ट की थी, जिसमें मैंने आपको बताई थी लंबाई की इकाई बताई थी। तो उसमें बहुत सारी चीज़ें मैंने आपको बताई है और बहुत ही विस्तार विस्तृत रूप से आपको मैंने बताया है। तो आपको उसको मैंने याद करने को भी बोला था कि जब आप उसको याद करोगे तभी आप आगे वाले लेक्चर में समझ पाओगे चीज़ों को। तो अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो प्लीज़ आप उसको जाके ज़रूर देखें और हमारे इस वीडियो के अंत तक इस वीडियो को ज़रूर देखें और इसके बाद हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आपके जो दाएँ हाथ पे जो लाल कलर का बटन बन के आ रहा है वो उसको आप दबाइए, उससे आपका चैनल सब्सक्राइब होगा। जो लोग सब्सक्राइब पहले से कर चुके हैं तो उनके में ये लाल बटन नहीं बन के आएगा, उनके में एक ग्रे कलर का बटन बन के आएगा। वैसे जब आपका अगर लाल कलर का बटन अगर बन के आए तो ही आप उसको दबाइएगा, अगर आपका लाल कलर का बटन बन के नहीं आ रहा है तो आप उसको मत दबाइएगा। तो चलिए आज का हम ये पाठ शुरू करते हैं। तो इससे पहले मैंने आपको बताया था कि लंबाई की इकाइयाँ क्या होती हैं। आज हम डिस्कस करेंगे कि क्षेत्रफल के मात्रक क्या होते हैं, यानी कि units ऑफ एरिया।
उससे पहले मैं आपको कुछ चीज़ समझाना चाहूँगा यहाँ पे। आपने नाम सुना होगा, इससे पहले जब हमने लंबाई की बात की थी तो लंबाई थी केवल ये। अगर मैं आपको आसान भाषा में समझाऊं तो अगर हम इसको एक्सिस मान लें, रेखाएँ मान लें, इसको हमने मान लिया एक्स, ये मान लिया वाई और ये मान लिया जेड, तो ये तीन रेखाएँ होती हैं किसी भी एक प्लेन में। ये हमारा एक कोऑर्डिनेट प्लेन कहलाता है। तो इसमें आपने देखा होगा कि केवल जिस समय अगर हम केवल किसी भी एक पर्टिकुलर सीमा या रेखा या लाइन की बात करें, चाहे हम एक्स की बात करें या फिर वाई की बात करें या फिर सिर्फ जेड की बात करें, तो जो ये लाइन है वो आपका जिस प्लेन में होगी उसको हम कहते हैं वन डी प्लेन। यहाँ पे डी का मतलब होता है डिमेंशनल। तो लंबाई की जितनी इकाइयाँ होती हैं वो इसी प्लेन में आती हैं, यानी कि वन डी प्लेन में ही आती हैं। अगर ये इस तरीके से है तो टू डी प्लेन हो गया। जैसे कि अगर आपने एक स्क्वायर या रेक्टेंगल बना लिया आपने, तो ये जो एरिया होता है इसमें आप देख रहे हैं ना, ये दो एक्सिस का यूज़ हो रहा है, वाई का यूज़ हो रहा है और एक्स का यूज़ हो रहा है, तो ये टू डी प्लेन कहलाएगा। और ऐसे ही अगर आप एक क्यूबॉइड बनाते हैं, जैसे कि आप एक माचिस की डब्बी देखते होंगे, तो ये क्यूबॉइड जैसे ही बनाते हैं तो ये आपका हो गया वाई एक्सिस, आपका ये हो गया एक्स एक्सिस एंड आपका ये वाला हो गया जेड एक्सिस। तो ये आप देख रहे हैं तीन एक्सिस इसमें इस्तेमाल हो रही हैं किसी भी फिगर को बनाने के लिए, तो इसको हम कहते हैं थ्री डी प्लेन। तो आपको ये वन डी, टू डी और थ्री डी समझ में आया होगा। अब मैं बताता हूँ कि ये मैंने आपको क्यों बताया। जैसे कि मैंने आपको इकाई के गुणांक बताए थे, यानी कि लंबाई की जो इकाइयाँ बताई थी, यूनिट्स ऑफ लेंथ बताई थी, तो उसमें जो हम बात करते हैं वो वन डी में बात करते हैं, यानी केवल एक रेखा की बात करते हैं कि उसकी लंबाई कितनी है या उसमें दो पॉइंट दो बिंदु के बीच में दूरी कितनी है, ये सब देखते हैं। अब जो हम एरिया देखेंगे, एरिया जो हम देखेंगे यानी कि क्षेत्रफल जो देखेंगे, क्षेत्रफल किसी भी टू डी इकाई का टू डी प्लेन में जो आपके होते हैं, जैसे कि रेक्टेंगल हो गया, स्क्वायर, त्रिभुज हो गया, चतुर्भुज हो गया, इन सब का क्षेत्रफल मापने के लिए आता है। तो उसकी हम देखते हैं कि इकाइयाँ क्या-क्या हैं। तो जैसे कि लेंथ के मैंने यहाँ पे यूनिट दे रखे हैं, यानी लंबाई की इकाइयाँ दे रखी हैं कि एक मीटर में सौ सेंटीमीटर होते हैं। तो एरिया में ध्यान रखिएगा कि मीटर स्क्वायर होता है या स्क्वायर मीटर कहते हैं इसे।
स्क्वायर मीटर। तो एक मीटर स्क्वायर में कितने सेंटीमीटर स्क्वायर होंगे? तो जब एक मीटर में सौ सेंटीमीटर हैं तो एक मीटर में कितने सेंटीमीटर स्क्वायर होंगे? तो सौ गुणा सौ हो जाएँगे, क्योंकि भाई स्क्वायर है, स्क्वायर का मतलब दोनों का डबल करना है। तो दोनों का जब अगर डबल करेंगे या फिर दोनों का स्क्वायर करेंगे, सौ इंटू सौ तो हमारा क्या आएगा? दस हज़ार सेंटीमीटर स्क्वायर। ऐसे ही एक मीटर में यहाँ लिखा है दस डेसीमीटर तो एक मीटर स्क्वायर में कितने होंगे? जल्दी से बताइए, कितने होंगे? सौ decimetre square, decimetre square, D M square, ये हो जाता है। ऐसे ही ये है कुछ क्षेत्रफल के गुणांक। अब जैसे कि नीचे हम देखते हैं कि वन हेक्टेयर मीटर स्क्वायर में कितने होंगे मीटर स्क्वायर, तो हमारा होगा दस हज़ार मीटर स्क्वायर या फिर वन हेक्टेयर के बराबर होगा ये। एक हेक्टेयर क्या होगा? एक हेक्टेयर बराबर दस हज़ार मीटर स्क्वायर। ऐसे ही आप अगर देखना चाहें तो वन किलोमीटर स्क्वायर में कितने मीटर स्क्वायर होंगे? तो एक किलोमीटर में कितने होते हैं? एक किलोमीटर में हज़ार मीटर होंगे, तो एक किलोमीटर स्क्वायर में कितने होंगे आपके? जल्दी से बताइए, दस लाख मीटर स्क्वायर होंगे, ये जो लिख रखा है मैंने। तो आपको उम्मीद करता हूँ कि ये क्षेत्रफल का जो मैंने आपको मा, मात्रक बताए हैं वो आपको समझ में आए होंगे। जल्दी से हम दूसरे मात्रक के ऊपर मूव करते हैं। दूसरा मात्रक है हमारा मात्रा और क्षमता के मात्रक, यानी कि वॉल्यूम एंड कैपेसिटी। तो मैंने अभी जो आपको थ्री डी बताया था ना, थ्री डी, तो इसमें जो आपकी जितने भी फिगर आते हैं वो थ्री डी फिगर्स आते हैं। यानी कि जो आपका ये माचिस का डब्बा मान लीजिए, लेट्स सपोज, इसका कितना आपका वॉल्यूम होगा या इसका कितनी मात्रा या क्षमता होगी, या इस गिलास की कितनी मात्रा और क्षमता होगी, या फिर इस बाल्टी की कितनी मात्रा और क्षमता होगी, उसके मात्रक की बात करेंगे हम। तो इसमें जैसे बात करते हैं, एरिया में हो जाता है हमारा मीटर स्क्वायर, लेकिन जो वॉल्यूम का मात्रक होता है, यानी कि जो आपका मात्रा और क्षमता, वॉल्यूम मतलब मात्रा, मात्रा का मात्रक होता है, वो होता है क्यूब में। तो जब किसी भी क्यूब में होंगे तो पावर ऊपर कौन सी चढ़ेगी? तीन पावर चढ़ेगी। तो क्यूब मतलब तीन बार मल्टीप्लाई करना है हमें उसे, और स्क्वायर मतलब दो बार मल्टीप्लाई करना है हमें उसी नंबर को। तो आइए समझते हैं जल्दी से। One cubic metre, one cubic metre को हम वन मीटर क्यूब भी लिखते हैं। तो वन क्यूबिक मीटर में हमारे कितने लीटर होंगे? तो वन क्यूबिक मीटर में हमारे जो लीटर होंगे वो थाउजेंड लीटर्स होंगे। ऐसे ही हम देखते हैं अगर वन क्यूबिक सेंटीमीटर में हम कितने मिलीमीटर होंगे, एक सेंटीमीटर में कितने मिलीमीटर होते हैं, यहाँ पे हम देखते हैं एक सेंटीमीटर में कितने हुए, दस मिलीमीटर हुए। एक सेंटीमीटर स्क्वायर में कितने हुए, सौ हुए मिलीमीटर। और एक क्यूबिक सेंटीमीटर यानी एक सेंटीमीटर क्यूब में कितने हुए, दस हज़ार मिलीमीटर।
सॉरी दस हज़ार नहीं होंगे, ये होगा आपका एक हज़ार, क्योंकि भाई टेन मीटर है, टेन मिलीमीटर है तो एक हज़ार मिलीमीटर होगा ये। ऐसे ही अगर हम बात करें आपकी कि एक मीटर में कितने डेसीमीटर होते हैं, तो एक मीटर में जैसे कि आपके दस डेसीमीटर हुए, तो एक स्क्वायर मीटर में कितने हुए जल्दी बताइए, सौ डेसीमीटर स्क्वायर। और ऐसे ही एक क्यूबिक मीटर में कितने हुए जल्दी से मल्टीप्लाई करिए, एक हज़ार डेसीमीटर क्यूब, यानी कि क्यूबिक डेसीमीटर। अब अगर हम बात करें एक लीटर में कितने हुए, तो एक लीटर में कितने हुए, हज़ार सेंटीमीटर क्यूब। तो ये कुछ हमारे मात्रा और क्षमता के मात्रक थे, इनको भी आपको याद करना होगा। आपको ये सारे मात्रक आपको याद करने होंगे, units of volume and capacity. और आपको जो मैंने क्षेत्रफल का मात्रक बताया इससे पहले, और इससे पहले वाले लेक्चर में जो मैंने आपको लंबाई के मात्रक बताए थे, जो दशमलव गुणक बताया था, और जो F P S, C G S, M K system है, तो वो भी आपको पढ़ के याद करना होगा, क्योंकि इस चैप्टर के अंत में मैं आपको एक टेस्ट दूंगा, ये उस टेस्ट को आपको सॉल्व करना होगा। जो भी उस टेस्ट में उत्तीर्ण होगा उनका नाम अगले वाले वीडियो में हम अनाउंस करेंगे। तो बहुत जल्द उस वो टेस्ट मैं आपसे लेने वाला हूँ, और उस टेस्ट में आप सभी को अच्छे मार्क्स लाने हैं। तो उसमें आपको सारे आंसर आपको देने हैं, वो सारे आंसर, वो सारे क्वेश्चन वो होंगे, वो आपके जो परीक्षा है, परीक्षा के पॉइंट ऑफ व्यू से, यानी परीक्षा के नज़रिए से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे उसमें। तो उस वीडियो को तो आपको बिल्कुल ही नहीं छोड़ना है। और आपको उस वीडियो में अगर आप चाहते हैं कि आप ज़्यादा से ज़्यादा नंबर ले पाएँ, तो उसके लिए आपको हमारे ये लेक्चर लगातार देखने पड़ेंगे। और आपको जब तक नहीं याद हो आप तब तक उन लेक्चर को देखिए, जब तक आप लेक्चर देखना चाहें तब तक देखिए आप उन लेक्चरों को। इसके बाद नेक्स्ट में मूव करते हैं हम units ऑफ वेट, यानी कि भार के मात्रक। तो भार आप समझते हैं किसी भी चीज़ का भार, यानी कि ये अगर डब्बा रखा है तो इसका कितना भार होगा, या आप अपना भार मापते हैं तो भार कितने में निकल के आता है आपका। एक वेट मशीन होती है, भार मापने की मशीन होती है, उस पर आप खड़े होते हैं तो उस पर कितना भार आपका निकल के आता है। या फिर आप कोई भी सब्जी लेते हो, जैसे कि आपने लेट सपोज कोई भी लौकी की सब्जी ली या कुछ भी लिया, तो आप किलो के हिसाब से लेते हो ना, तो उसका भी तो आप भार करवा के लेते हो कि भाई उसी हिसाब से तो आप उसको पैसा दोगे। तो उसमें क्या होता है, दस मिलीग्राम यानी कि एक सेंटीग्राम में कितने मिलीग्राम हुए, दस मिलीग्राम।
एक सेंटीग्राम में आपके कितने हुए? दस मिलीग्राम। ठीक है? और एक किलोग्राम में कितने ग्राम होते हैं? थाउज़ेंड ग्राम्स। यानी कि अगर आपने एक किलो सब्ज़ी ली तो कितने ग्राम की हुई वो? हज़ार ग्राम की सब्ज़ी हुई। एक ग्राम में कितने सेंटीग्राम होंगे? हंड्रेड सेंटीग्राम। अगर हम इसी को रिवर्स कर दें कि एक सेंटीग्राम में कितने ग्राम होंगे तो होंगे एक बटा सौ ग्राम। ऐसे ही अगर हम करें एक के जी में, लेट सपोज़ कि एक किलो में कितने ग्राम होते हैं? हज़ार। तो एक ग्राम में कितने किलो होगा? एक बटा हज़ार। अगर इसको हम पॉइंट में करें तो तीन बार पॉइंट, तीन वैल्यू बाद पॉइंट लगेगा। तो तीन वैल्यू बाद जब पॉइंट लगेगा, point zero zero one kilogram में ये वैल्यू बन के आएगी आपकी। तो ऐसे कन्वर्ट करते हैं, ऐसे हम बदलाव करते हैं एक यूनिट को दूसरे यूनिट में। और उस यूनिट का मात्रक किस हिसाब से आपको याद करना है, ऐसे हम याद करेंगे उसे। तो यहाँ पे देख लेते हैं कि एक सेंटीग्राम में कितने होते हैं या दस मिलीग्राम में कितने होते हैं, एक सेंटीग्राम होगा। दस सेंटीग्राम मतलब एक डेसीग्राम में कितने मिलीग्राम होंगे? सौ मिलीग्राम होंगे। ऐसे ही दस डेसीग्राम एक ग्राम के बराबर होता है और एक ग्राम में कितने मिलीग्राम होंगे? हज़ार मिलीग्राम होंगे इस हिसाब से। एक डेकाग्राम में कितने ग्राम्स होते हैं? दस ग्राम्स होते हैं। ऐसे ही एक हेक्टोग्राम में कितने होंगे? दस डेकाग्राम होंगे या फिर सौ ग्राम्स होंगे। तो ये कुछ आपके भार के मात्रक हैं, तो आपको इनको भी याद करना होगा। तो हमें लगता है कि आज के लेक्चर के लिए और पिछला वाला लेक्चर मिला के आपको पढ़ने के लिए काफ़ी मटेरियल अभी हो गया है और आपको इनको आपको बार बार रिवाइज करते रहना है, क्योंकि इस पर हम एक क्वेश्चन, आपका क्वेश्चन वाला वीडियो तैयार करेंगे जो आपका टेस्ट के रूप में होगा और वो सभी क्वेश्चन आपके परीक्षा के नज़रिए से बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होंगे। परीक्षा में भी आपको वो मदद करेंगे, परीक्षा में भी आपकी ये लेक्चर्स मदद करेंगे और आपकी टेक्निकल नॉलेज के लिए जो भी आप अपना वर्कशॉप में अप्लाई करोगे या फिर आप जो भी अपनी कार्यशाला में अप्लाई करोगे उसमें बहुत ही ज़्यादा मदद करेगा। तो इसको आप बार बार देखते रहिए और इस वीडियो को आप बार बार देखते रहिए। जो भी आपको इसमें शंका होती है या जो भी आपके डाउट होते हैं या जो भी आपके प्रश्न होते हैं वो हमारे वीडियो के बिल्कुल नीचे कमेंट सेक्शन एक दे रखा है, उसमें आप अपने प्रश्न, सभी प्रश्नों प्रश्न डाल सकते हैं। मैं आपके सभी प्रश्नों के उत्तर देने के लिए वहाँ पे मौजूद रहूँगा। जैसे जैसे आपके प्रश्न आते रहेंगे वहाँ वहाँ मैं आपको आपके प्रश्नों का हल देता जाऊँगा। और हमारे इस वीडियो को जो आपके बाएं हाथ पे जो लाइक का बटन है उसको दबाना बिल्कुल ना भूलें और इस वीडियो को अपने सहपाठियों के साथ, अपने मित्रों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा बांटें, ताकि आप सब मिलके इस पूरे टॉपिक को बहुत अच्छे से समझ पाएँ और ताकि आप अपने जितनी भी कार्यशाला से रिलेटेड आपकी नॉलेज है, आप उसमें स्ट्रांग हो पाएँ और इसमें आप परीक्षा में बहुत अच्छे नंबरों से बिल नंबर ला पाएँ। तो जल्दी से जल्दी हमारे चैनल के जो बाएँ हाथ में आपका जो लाइक का बटन है उसको दबाना ना भूलें और दाएँ हाथ पे अगर आपने subscribe कर रखा है तो वो लाल बटन नहीं दिखेगा और अगर आपने subscribe नहीं कर रखा है तो आपको लाल बटन दिखेगा और आपको उस लाल बटन को दबाना है subscribe करने के लिए। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।